भारत के पूर्वु प्रधान मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग को राहुल गांधी का उत्राधिकारी बनाया जाएगा मनमोहन सिंग को राहुल गांधी के बाद अध्यक्षपत दिया जाएगा इस तरह की तमाम खबरों के बीच में अब एक बड़ी खबर आ रही है मनमोहन सिंग को लेकर पूर्वु प्रधान मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग राजस्थान से राज्य सभा सांसत बनेगी कॉंग्रेस पूरम में उनका नाम लगभख तै हो चुका है बता दे आपको इस बार कैसे राज्य सभा तक मनमोहन सिंग को पहुँचाया जाए ये संकट कॉंग्रेस पार्टी के सामने था लेकिन अब इसका तोड़ पार्टी की ओर से निकाल लिया गया है भारत निर्वाचन आयोग की ओर से चुनाफ की तीठी तै करने के बाद पार्टी की ओर से मनमोहन सिंग के नाम की आधिकारिक खोशना की जाएगी इस स्पीच आज यानि रविवार कुमन मुहन सिंग जैपूर पहुच रहे हैं बताय जा रहा है कि राजस्तान विधान सभा में विधायकों के प्रसिक्षन शिविर के जरिये उनका सभी से अपचारिक परिच्चे कराया जाएगा इसी बहाने वो कॉंग्रेस, बसपा, बीटीपी और निर्दलिये विधायकों से मुलाकात करेंगे गौरहो की भाजपा के प्रदरिश शाध्यक्ष और राजसभा सांसद मदनलाल सैनी के निधन के बाद राजस्तान में राजसभा की एक सीट खाली हुई इस सीट से अब कॉंग्रेस पूर्व प्रदान मंतरी को राजसभा भेजने जा रही है हाला कि पहले उन्हें तमिलनाजू से राजसभा सदस्ते पार्टी बनाना चाहती थी लेकिन डीम के से पार्टी की बात नहीं बन पाई और अब मनमोहन सिंग के लिए राजस्तान से राजसभा की सीट सबसे सुरक्षित मानी जा रही है SPN 9 News से मेगा की रिपोर्ट